केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने indore में कहा कि जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद अब सरकार का अगला कदम पीओके है। वहीं जावड़ेकर ने अयोध्या में राम मंदिर को लेकर बड़ा बयान देते हुए कहा कि वहां तो मंदिर पहले से बना हुआ है, लेकिन अब भव्य मंदिर बनाने की जरूरत है। देखिए इस रिपोर्ट में।
मोदी सरकार द्वारा जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद एक ओर जहां देश भर में खुशी का माहौल है, हर कोई PM मोदी के इस साहसिक कदम की तारीफ कर रहा है, वहीं अब देश की बहुसंख्यक आबादी द्वारा अयोध्या में राम मंदिर को लेकर भी मांग उठने लगी है। वहीं केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने indore में प्रेस वार्ता कर कहा कि जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद अब सरकार का अगला कदम पीओके है। अब मोदी सरकार पीओके को भी भारत में लेगी।
पहला तो पीओके ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर कहलाते हैं, ये भारत का हिस्सा है और वो हमारा जो सर्वसम्मति से संसद का प्रस्ताव है कि पीओके भारत में लेना, यही हमारा काम है। ये 94 में संसद में प्रस्ताव पास हुआ था और इसलिए जम्मू कश्मीर के विधानसभा में पीओके के सीट्स विधानसभा की जितनी होती है वो खाली रहेगी अभी, क्योंकि वो अलग से रहेगी।
जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद से पाकिस्तान पहले ही घबराया हुआ है। ऐसे में मंत्री के इस बयान से पाकिस्तान में बड़ी हलचल मच सकती है। वहीं केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने अयोध्या में राम मंदिर को लेकर बड़ा बयान देते हुए कहा कि वहां मंदिर तो पहले से बना हुआ है, अब वहां भव्य मंदिर बनाने की जरूरत है।
वो मैं मालूम है, लेकिन मैटर कोर्ट में है, रोज सुनवाई चल रही है, अच्छा ही होगा। देखो, राम मंदिर बनेगा, राम मंदिर बना है, केवल भव्य बनाना बाकी है, वो भी बनेगा।
कुल मिलाकर पाक अधिकृत कश्मीर को लेकर दिए गए केंद्रीय मंत्री के इस बयान से यह मायने निकाले जा रहे हैं कि अब सरकार इसे लेकर कोई बड़ा फैसला ले सकती है। बहरहाल PM मोदी के इस कदम से पाकिस्तान पूरी तरह बौखला गया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि मोदी सरकार पीओके को लेकर क्या बड़ा कदम उठाती है। Bureau report, MP news, Indore.